इसलाम के लोगों ने सही समझा ही नहीं है क्योंने उसकी मूल बाते पता नहीं है, दरसल इसलाम का मतलब है सांथी और मानवता से प्यार करना, रचलित आउधारण के खिलाब, इसलाम को अन्य धर्मों का आदर करना चाहिए, और अन्य धर्मों के लोगों से भायचारा रखना चाहिए, इसलाम मानता है कि धर्म को लेकर किसी पर कोई दवाब नहीं है अगर एक विक्त अच्छा इंसान नहीं है तो वह अच्छा मुसल्मान भी नहीं हो सकता या इसलाम कहता है अब बारी है चारुन हैरान करने वाले बातों की अरब देशों में रहने वाले लोग सभी मुसल्मान नहीं है उनमें इसाई बौध यहूदी एतेष्ट भी है इसके बावजूद हिंडोनेसिया में मुसलिम आबादी जादा है असलाम के अंतिम धर्म गुरु मुहम्मद साइब हुए उनके लिए एक सब के मन में आदर था लेकिन उनकी पूझा नहीं कि जाती है क्योंकि अल्लह के अलावा अगर कोई मुसल्मान किसी और की पूझा करता है तो उसे पाप समानी समझा जाता है जिसे सर्क कहा जाता है मक्का और मुहम्मद दोनों को इसलाम में बहुत माना जाता है लेकिन उनकी पूझा नहीं कि जाती है अल्ला हुआकबर का मतलब है अल्ला महान है मुसलिम लोग अपने दुख, दर्द और चिंताय मिटाने के लिए ऐसा कहते है गैर धर्म के लिए इसका अर्थ हो गाई स्वर महान है नमबर चार सारी मुसलिम औरते भुरका नहीं पहनती है भुरका या हिजाब का मतलब है अपने आपको ढखना लेकिन मुसलिम औरतों के लिए यह अनिवार नहीं है वो भी माडन कप्डे पहन सकती है इसलाम के लोग कहते हैं आपके सरीर का कोई हिस्सा दिखाई नहीं देना चाहिए बस गैस धर्मों के इतिहास को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना